पीलिया को जड़ से खत्म करने की आयूरवेदिक दवाव वेलकम दोस्तों आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है फ्रेंड आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसी अदभुत चमतकारी जड़ी बूटी के बारे में जो हमारे सरीर से कई सारे खत्रनाक रोगों को बहुत ही आसानी से खत्म करता है पीलिया जैसी खत्रनाक रोग का ठीक करने की मात्र एक चमतकारी दवादोस्तों बने रही हमारे साथ अगर आपको पीलिया का रोग नहीं है फिर भी इस वीडियो को देखें पीलिया का रोग कभी भी किसी को भी हो सकता है और यह जड़ी बूटी हमारे सरीर से कई सारे खतरनाक रोगों को बहुत ही आसानी से दूर करती है तो दोस्तों ध्यान से देख लो और पहचान लो यह इसकी फलियां है यह इसके बीज हैं दोस्तों इसकी पत्तियां बहुत ही ज्यादा फाइदे मंद हैं हमारे सरीर के लिए तो दोस्तों ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अदभुजडी बूटी का नाम है भूमी आवला यह देखिए भूमी आवला का पौधा है यह आपके घर के आसपास खेत खलिहानों में सड़क के किनारे खाली पड़ी जमीनों पर यह बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाता है हमारे सरीर को निरोग बनाने की सबसे फाइदे मंद दवा लीवर अगर आपका लीवर कमजोर है लीवर के लिए यह बहुत ही जादा अदभुद दवा है अगर आपके लीवर में सूजन है आपका खाना अच्छी तरीके से डाइजेस्ट नहीं होता आप खाने को अच्छी तरीके से पचा नहीं पाते आपका लीवर अगर कमजोर है आपके लीवर में अगर सूजन है किसी भी प्रकार का इंफेक्षन है अगर आपके लीवर में तो लीवर के लिए यह बहुत ही ज़्यादा फाइदे मंदवा है आपको भूमी आवला के पत्तों को लें भूमी आवला के आपको इस तरीके के पत्तियों को तोड़ लेना है और इसे आपको छाय में सुखा कर पीस कर पाउडर कर लें और इसमें आपको काला नमक दोस्तों इसमें आपको काला नमक जितनी मातरा में आप इसके पत्ते का पाउडर करें उसके आधी आधा मातरा में आपको इसमें काला नमक पाउडर करके मिला दें और इसका सेवन आप प्रति दिन एक एक चमच की मातरा में सुबह साम करें आपके लीवर की किसी भी प्रकार की समस्या को यह बहुत ही आसानी से ठीक कर देगा आपके लीवर को मजबूत बनाने की सबसे ज्यादा चमतकारी दवा बुखार अगर कोई भी बुखार से परिसान है बुखार के रोगियों के लिए यह बहुत ही ज्यादा फाइदे मंद है चाहे जैसा भी बुखार हो डैंगू चिकनगुनिया दोस्तों जैसी खतरनाक बुखार मलेरिया टाइफाइड जैसा बुखार को यह मात्र दो दिनों के अंदर ठीक करने की दवा है कैसा भी बुखार हो अगर आपको बुखार हो रहा है चिरैता चिरैता आपको आयूरवेदी की श्टोर पर किराने की दुकान से आपको आसानी से मिल जाएगा चिरैता और आपको गिलोई जिसे हम गुरिच देशी भासा में गुरिच भी काते हैं गुरिच और दोस्तों आपको मिला कर अच्छी तरीके से गुरिच को कूट कर इसमें मिलाएं और आपको भूमी आवला पीस कर मिलादें और चिरेता मिलाकर इसे पका कर इसका अच्छी तरीके से काढ़ा बनाएं और इस काढ़े का अगर आप मात्र 2 दिन सेवन कर लेते हैं आप मात्र 100-100 ग्राम की मात्रा में तो आपका कैसा भी बूखार हो बहुत ही आसानी से ठीक हो जाएगा तो दोस्तों यह डाइविटीज के रोगियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फाइदेमंद है डाइविटीज के रोगी आप जो फलों को देख रहे हैं भूमी आवला के फलों को मातर इसके पांच बीजों को आप प्रती दिन चबा चबा कर खाएं और उपर से गुनगुना पानी का अगर सेवन करते हैं तो मातर एक महिने के अंदर आपका कैसा भी डाइविटीज हो बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा दोस्तों खतरनाक रोग पीलिया अगर आपको खतरनाक रोग पीलिया हो जाता है पीलिया बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रोग है इसमें होता है दोस्तों हमारे सरीर का खून पानी बनने लगता है हमारा पूरा बदन पीला पड़ जाता है हमारे सरीर में कमजोरियां आ जाती हैं हमारे सरीर में तरह तरह की बीमारिया पनपने लगती हैं अगर पीलिया हो जाए तो पीलिया को ठीक करने की मात्र एक चमतकारी दवा आपको इसके पूरे पौधे को जड़ सही तुखाड लें पीलिया अगर आपको हो जाता है तो आपको मात्र करना कुछ नहीं है आपको सिर्फ इसके पौधे को उखाड़ लें और पौधे को उखाड़ कर अच्छी तरीके से धोकर इसे साफ कर लें और प्रति दिन आपको लगभग इसके पौधे का एक पौधा उखाड़ें और पीस और पीस कर इसे च्छाच में मिलाकर इसका सेवन कर लें सूबर साम जब आप मातर तीन दिनों तक सेवन करेंगे आपके सरीर से पी लिया जड़ से खत्म तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडि वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड